आदरणीय भगवान, आपको जानकारी है सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी के क्षेत्र में भारत प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा रहा है, लेकिन सोलर सेल्स का इंपोर्ट हम चीन से करते हैं। तो ये समस्या थी, इसी समस्या का समाधान कर रही है Tata Power. Tata Power ने तमिलनाडु में नई भारत की सबसे बड़ी सोलर सेल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी खड़ी कर दी है, प्रोडक्शन तक चालू हो गया है। मान्यवर, Tata Power को मैं हाईलाइट इसलिए कर रहा हूं कि Tata Power की जो सहायक कंपनी है टीपी सोलर, उसने ये प्लांट लगाया है, जबकि Tata Power जो कि बिजली को डिस्ट्रीब्यूट किया करती थी वो अब मैन्युफैक्चरिंग में भी उतर आई है। तो टीपी सोलर का जो वैल्यूएशन है वो Tata Power के शेयर में आना अभी बाकी है। टीपी सोलर का Tata Power सोलर का वैल्यूएशन जनाब Tata Power के बराबर तो ना होगा, ऊपर जाएगा, सौ डेढ़ सौ के प्राइस टू अर्निंग पर रहेगा। तो ये जो लॉजिक है जिसके कारण Tata Power की री रेटिंग हो सकती है, सेम टू सेम हूबहू लॉजिक मैं अप्लाई करता हूं रिलायंस पर। रिलायंस ने जामनगर में गीगा फैक्ट्री लगाई है सोलर सेल मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में। रिलायंस तो न सिर्फ सोलर, विंड बल्कि ग्रीन हाइड्रोजन के क्षेत्र में भी काफी अच्छा काम कर रही है। रिलायंस न्यू एनर्जी भी डिमर्ज होगी। सवाल यह नहीं है कि डिमर्जर होगा अथवा नहीं, सवाल जनाब यह है कि यह कब होगा। वैसे रिलायंस में तो अभी बोनस भी आने वाला है, तो रिलायंस के शेयर में जो गिरावट है वो खरीदारी के मौके हैं। रिलायंस एवं Tata Power दोनों पर ही मेरी नज़र बनी रहती है, रिकमेंडेशन मैं देता रहूंगा। आपसे भी करबद्ध निवेदन है, अपनी सेवा का एक अवसर मुझे ज़रूर दीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा महाराज।